नमस्कार, जय हिंद स्टूडेंट्स। ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है उन बच्चों के लिए जिन्होंने Retotaling का फॉर्म भरा था और लगातार वो लोग इसी बात का वेट कर रहे थे कि जनवरी का रिजल्ट जो लेट आया था और उसके बाद उनका Retotaling का कब सॉल्यूशन निकलेगा। तो NIELIT ने Retotaling का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है जैन 23 के एग्जाम्स के लिए। आप देख पा रहे होंगे कि इसमें कैंडिडेट्स का एक पीडीएफ बना दी है, इसमें कैंडिडेट का पूरा नाम और साथ ही साथ उसका Retotaling का पहले का रिजल्ट क्या था और उसके बाद का रिजल्ट क्या है, ये सारा दिया है। वैसे अगर आप रिजल्ट को गौर से देखें तो रेयर केस में ही कुछ बच्चे पास हुए हैं, लेकिन एक सवाल यहाँ फिर से मेरे जहन में ये आ गया कि पेपर तो ओएमआर पे हुआ था, तो ओएमआर पे पेपर होने के बावजूद बच्चा जब फेल हुआ था तो फिर बी ग्रेड में कैसे आ गया। इसका एक ही ऑप्शन हो सकता है कि ओएमआर रिजेक्ट हो गई हो और उसके बाद Retotaling का देने के बाद बच्चे को कंसीडर किया गया हो। तो जिन बच्चों का ऐसा केस था तो उन बच्चों का देखिए यहाँ फेल है इस candidate का, इसका बी ग्रेड आ गया है। थोड़ा सा और भी नीचे ऊपर करेंगे तो कुछ बच्चे और ऐसे निकल कर आएंगे जिनका रिजल्ट पहले कुछ और था और अब फेल होने के बाद वो कुछ और आ गए हैं। और मैक्सिमम बच्चे का तो फेल ही है जो पहले भी थे और अभी भी थे। तो इन बच्चों में से जिन बच्चों ने Retotaling का फॉर्म भरा था और इनके ज़ीरो नंबर आ रहे थे, तो NIELIT का कहना था कि ज़ीरो नंबर उन्होंने इसलिए हुआ है क्योंकि उन लोगों की कॉपी रीचेक नहीं हुई है या कॉपी चेक नहीं हुई है, because उन लोगों ने अपनी ओएमआर शीट गलत भरी है। और अब इस बार जो आप देख रहे होंगे कि Retotaling में काफ़ी सारे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन लोगों का रिजल्ट जो था वो फेल था और अब बी ग्रेड या फिर कोई अदर ग्रेड्स में शिफ्ट हो गया है। तो एक थोड़ा सा ये मेरे मन में एक शंका ये आ जाती है कि ओएमआर शीट्स में कैसे रिजल्ट चेंज हो जाते हैं, because OMR sheet तो ओएमआर रीडर से रीड होती है, तो फेल वाला candidate कैसे पास हो गया। तो ये थोड़ा सा डाउट है। आप लोग क्या चाहते हैं या क्या समझते हैं इस पर कमेंट करिएगा मुझे, ताकि एक आइडिया लगे कि जो candidate ओएमआर में फेल हो गया था तो वो कैसे पास हो सकता है। तो कुछ ना कुछ गड़बड़ी हो सकती है। खैर ये सब जो प्रॉब्लम्स थी इसको देखते हुए NIELIT ने इस बार से पेपर्स पूरी तरीके से ऑनलाइन कर दिया है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं ओएमआर वाली या फिर जो गलत या होने वाले बाद में फेल होने वाले, ये सब प्रॉब्लम्स सॉर्ट आउट हो जाएंगी। एक प्रॉब्लम और मेरे को दिमाग में ये आ रही है कि जिन बच्चों ने Retotaling डाल दिया उनका तो चलो ठीक है, सही हो गया, और जिन बच्चों ने Retotaling नहीं डाला और ओएमआर की गलती के कारण फेल हो गए तो ऐसे भी हो सकते हैं। खैर इस बार जब पेपर होगा तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। पेपर का रिजल्ट भी जल्दी आने की उम्मीद होगी क्योंकि बेसिकली आप लोगों का पेपर्स इस बार ऑनलाइन है। एक चीज़ और, आपको अगर ये Retotaling वाली शीट पूरी देखनी है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइए, मैं उसमें ये पीडीएफ अपलोड कर देता हूँ। टेलीग्राम खोल लीजिएगा बच्चों, और टेलीग्राम के अंतर्गत आप लोग सर्च कर लीजिएगा ICE ACADEMY के नाम से, उसको फॉलो कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह की बहुत सारी वीडियोस, पीडीएफ, हर नोटिफिकेशन इसमें अपडेट होता है। तो मैं अभी पीडीएफ अपलोड कर रहा हूँ, आप लोग इसको वहां से कर लीजिएगा।
तो बच्चों मैंने ये पीडीएफ अपलोड कर दी है, आप लोग जाकर इसे चेक कर लीजिएगा Retotaling Result के नाम से। और अगर आप लोगों का इस बार का पेपर है तो पेपर कब है, किस तरीके का होगा, वो सारा कुछ मैंने नए सिलेबस के पैटर्न पर ऊपर वाले वीडियो में भी अपलोड कर दिया है, उसकी भी डेट शीट अपलोड कर दी है। आप लोगों को ये भी वीडियो देख लेना चाहिए। मिलते हैं अगली क्लास में, गुड बाय।